जय हिंद, सभी फौजी भाइयों का हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Army Wallah पे। जितने भी दोस्त इंडियन आर्मी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जीके जीएस प्रैक्टिस सेशन चल रहा है, तो आप लोग जुड़ जाएगा। सेशन को लाइक शेयर कर दीजिएगा। अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे आप लोग इसका आंसर करेंगे। क्वेश्चन दोस्तों है कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने कब हुई थी, यानी कब हुई थी और किसने की थी, आपको इसका आंसर करना है। हड़प्पा सभ्यता की खोज कब हुई थी? 1920 में, 1922 या 1921 में, या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर दोस्तों बनेगा 1921 में, जो कि हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई थी। किसके द्वारा की गई थी? तो दयाराम साहनी के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है आपका, ग्रीनविच किस देश में स्थित है? आपको इसका आंसर करना है। ग्रीनविच किस देश में स्थित है? रूस में, भारत, यूनाइटेड किंगडम या फिर अमेरिका में, या फिर आपका यहाँ पे आपको इसका आंसर करना है। तो राइट आंसर बनेगा आपका यूनाइटेड किंगडम, यानी कि ऑप्शन जो कि बी सी करेक्ट होगा, यूके में जो कि आपका ग्रीनविच स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उकाई परियोजना किस राज्य में स्थित है? उकाई परियोजना किस राज्य में स्थित है? केरल, महाराष्ट्र, गुजरात या फिर मध्य प्रदेश, या फिर मध्य प्रदेश। तो करेक्ट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन सी, क्या है कि गुजरात। गुजरात आपका करेक्ट आंसर होगा, जो कि आपके ताप्ती नदी पर जो कि आपकी ग्रीन उकाई परियोजना स्थित है। अगला क्वेश्चन दोस्तों है, किस राज्य को सोया प्रदेश कहा जाता है? किस राज्य को सोया प्रदेश कहा जाता है? उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर हिमाचल प्रदेश, या फिर हिमाचल प्रदेश। तो करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, क्या आपका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे सोया दोस्तों अत्यधिक उपज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बजरंग पुनिया किस खेल से संबंधित हैं? बजरंग पुनिया किस खेल से संबंधित हैं? कबड्डी से, हॉकी, कुश्ती या फिर आपका क्रिकेट, या फिर आपका क्रिकेट। आपको इसका आंसर करना है। तो दोस्तों करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, आपका कुश्ती से संबंधित हैं। कुश्ती से आपका बजरंग पुनिया कुश्ती से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि स्वप्न स्वादत्ता, स्वप्न स्वादत्ता के लेखक कौन हैं? स्वप्न स्वादत्ता के लेखक कौन है? कालिदास, जयशंकर प्रसाद, भास या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या बनेगा? भास। भास आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों है कि बर्मा को, बर्मा को प्राचीन भारत में किस नाम, किस नाम से जाना जाता था या फिर क्या कहा जाता था? भारत, प्राचीन भारत में क्या कहा जाता था? आपको इसका आंसर करना है। बर्मा को प्राचीन भारत में क्या कहा जाता था? स्वर्ण भूमि, स्वर्णद्वीप या दोनों या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर बनेगा आपका स्वर्ण भूमि, यानी कि आपका गोल्डन लैंड, यानी ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। Option A is the right answer. अगला क्वेश्चन है आपका कि भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है? भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है? हीराकुंड, नागार्जुन, सरदार सरोवर या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर एट आपको इसका आंसर करना है। बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है, जितना भी आप लोग <clears throat> practice कर सकते हैं प्रैक्टिस करते रहिए। आपको जिसका पंद्रह जनवरी को पेपर है दोस्तों।
तो करेक्ट आंसर क्या होगा? हीराकुंड बांध, जो कि आपका ऑप्शन ए क्या होगा? राइट आंसर होगा महानदी उड़ीसा, आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का लोक नृत्य है? लोक नृत्य है, आपको इसका बताना आंसर मोहिनीअट्टम, कथकली, गरबा या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा क्वेश्चन नंबर नौ का? कौन सा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का लोक नृत्य है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी क्या है? गरबा, जो कि आपका लोक नृत्य है। मोहिनी अट्टम, कथकली जो कि आपके दोस्तों क्या है? शास्त्रीय नृत्य है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। एशियाई खेल पहली बार कहाँ पर आयोजित हुए थे? पहली बार आपको बताना है कि एशियाई खेल जो कि खेलों का आयोजन सबसे पहली बार कहाँ पे हुआ था? कनाडा में, भारत, अमेरिका या फिर रूसी, रूस में? हाँ भारत। तो करेक्ट आंसर दोस्तों बनेगा ऑप्शन बी, भारत में, जो कि आपका करेक्ट आंसर होगा। भारत में कहाँ पे? तो नई दिल्ली में जो कि आयोजित हुए थे एशियाई खेल जो कि आपके बढ़ते हैं। तो कब जो कि आपका कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में, आप लोग याद रखेंगे उन्नीस सौ इक्यावन में जो कि आपका एशियाई खेल जो कि पहली बार आयोजित हुए थे भारत में। अगला क्वेश्चन है हाँ कि शोरा किस देश की संसद का नाम है? शोरा किस देश की संसद का नाम है? कंबोडिया, अफगानिस्तान, जापान या फिर मिस्र? या फिर मिस्र। करेक्ट आंसर क्या बनेगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह? तो करेक्ट आंसर दोस्तों बनेगा अफगानिस्तान, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन है कि हॉर्नबिल उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? हॉर्नबिल उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? उत्तराखंड, केरल, नागालैंड या फिर जम्मू कश्मीर? या फिर आपका जम्मू कश्मीर। तो राइट आंसर बनेगा नागालैंड, यानी कि ऑप्शन सी क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? क्वेश्चन नंबर तेरह दोस्तों, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए हैं, तो आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। दोस्तों अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब करते रहिएगा। तो राइट आंसर क्या बनेगा? Brussels, option C. Option C क्या होगा आपका राइट आंसर है यूरोपीय संघ का मुख्यालय जो कि आपका ब्रुसेल्स में है। अगला क्वेश्चन है बिलग्राम के, बिलग्राम के युद्ध में शेर शाह, शेर शाह ने किसे पराजित किया था? शेर शाह ने किसे पराजित किया था? शाहजहां को, अकबर को, हुमायूं को या फिर मीर कासिम को? या फिर मीर कासिम को। आपको इसका आंसर करेक्ट करना है। राइट आंसर बनेगा हुमायूं को। हुमायूं आपका राइट आंसर होगा option C. Option C is the right answer. Next question है कि पल्लवों की राजधानी का नाम क्या था? पल्लवों की राजधानी थी महाबलीपुरम, कांची, अवध या इनमें से कोई नहीं? या इनमें से कोई नहीं। आपको इसका आंसर करना है तो राइट आंसर बनेगा कांची, यानी कि option C, option B. Option B क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा कांची, जो कि पल्लवों की राजधानी थी। अगला क्वेश्चन है, अगला सेशन है आपका दोस्तों साइंस का, तो क्वेश्चन नंबर है आपका सोलह, क्या है कि शरीर में विटामिन ए की, ए का संचय कहाँ पर होता है? विटामिन ए का संचय कहाँ पर होता है? आमाशय में, यकृत में, वृक्क में या फिर हृदय में? या फिर हृदय में। तो राइट आंसर क्या बनेगा? लीवर, यानी कि आपका यानी आपका राइट आंसर होगा लीवर बोले तो यकृत, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या है कि पालक के पत्तों में सबसे अधिक मात्रा में क्या होता है? सभी को पता होगा, सिंपल सा क्वेश्चन दोस्तों है कि पालक के पत्तों में सबसे अधिक मात्रा में क्या होता है? वसा, कॉपर, लोहा या फिर जिंक, या फिर जिंक। तो करेक्ट आंसर सभी को पता होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी क्या होगा? लोहा, जो कि सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका कि कौन सी कौन सी जो कि धातु ठोस अवस्था में नहीं पाई जाती है? कौन सी धातु ठोस अवस्था में नहीं पाई जाती है? पारा, लोहा, सिल्वर या फिर ब्रोमीन, या फिर ब्रोमीन। तो दोस्तों करेक्ट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन ए आपका मरकरी जो कि नहीं पाया जाता, यानी पारा आपका ठोस अवस्था में नहीं पाया जाता, बल्कि आपका यहाँ पे ब्रोमीन क्या है दोस्तों? क्या ब्रोमीन जो कि आपकी जो कि अधातु है, आप लोग याद रखेंगे ब्रोमीन जो कि आपकी क्या है? अधातु, जो कि क्या है? अधातु है, जो कि आपकी ठोस अवस्था में नहीं पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है कि एंटीमनी क्या है? एंटीमनी क्या है? आपको इसका आंसर करना है उपधातु, अधातु, धातु या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर बनेगा उपधातु, यानी कि ऑप्शन ए। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि भाप का भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया? भाप इंजन का आविष्कार किसने किया था? गैलीलियो ने, जेम्स वाट ने, एंड थॉमस अल्वा एडिसन ने। आपको आंसर करना है इसका। यहाँ पे ऑप्शन तीन ही है, हाँ ऑप्शन तीन ही है सर। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा आपका? ऑप्शन बी, यानी कि ऑप्शन बी क्या होगा? जेम्स वाट। दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन जो कि आप <clears throat> नहीं मतलब मिस्टेक हो गया टाइपिंग में। अगला क्वेश्चन दोस्तों है क्वेश्चन नंबर 21 की शरीर का सबसे कठोर भाग कौन सा है? शरीर का सबसे कठोर भाग कौन सा है? आपको इसका आंसर करना है। ऑप्शन ए है हड्डी, बी दांत का इनेमल, सी मांसपेशियां, डी आपका इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? सभी को पता होगा दांत का इनेमल जो कि सबसे कठोर होता है, सबसे कठोर जो कि आपका भाग होता है। अगला क्वेश्चन है कि विभवांतर का मात्रक क्या है? विभवांतर का मात्रक क्या है आपको बताना है। जूल है, वाट, कैलोरी या फिर वोल्ट, या फिर वोल्ट। तो करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी क्या होगा? वोल्ट, जो कि आपका राइट आंसर होगा। विभवांतर का जो कि मात्रक वोल्ट होता है। अगला क्वेश्चन है आपका कि चिल्ली साल्ट पीटर सूत्र क्या है? चिल्ली साल्ट पीटर का सूत्र जो कि सूत्र क्या है? N A N O three, H two S O three, H N O three या फिर H C I O three, H C L O three. तो करेक्ट आंसर दोस्तों क्या बनेगा? तो आपका बनेगा N A N O three, N A N O three आपका करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है कि किस राशि में केवल परिणाम होता है लेकिन दिशा नहीं होती है? दिशा नहीं होती है, आपको इसका आंसर करना है। किस राशि में केवल परिणाम होता है पर दिशा नहीं होती है? अदिश राशि, सदिश राशि, दोनों या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा अदिश राशि में जो कि क्या होगा आपका, जो कि आपका, जो कि आपका केवल परिणाम होता है, परिणाम तो होगा लेकिन क्या होगा, दिशा नहीं होगी। अगला क्वेश्चन है आपका Law of law of lifting lofting का सिद्धांत किसने दिया था? लॉ ऑफ लिफ्टिंग का सिद्धांत किसने दिया था? तो गैलीलियो ने, आर्किमिडीज ने, न्यूटन या फिर राइट ब्रदर्स ने। राइट ब्रदर्स ने लॉ ऑफ लॉफ्टिंग का जो कि सिद्धांत किसने दिया था? किसने दिया था? तो राइट आंसर होगा आर्किमिडीज का सिद्धांत है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि दूध में पाई जाने वाली शर्करा का नाम क्या है? दूध में पाई जाने वाली शर्करा का नाम क्या है? लैक्टोज, माल्टोज, एमाइलेज या फिर फ्रुक्टोज या फिर फ्रुक्टोज। तो करेक्ट आंसर क्या बनने वाला है दोस्तों? क्या हो? लैक्टोज, यानी कि लैक्टोज बोले तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कौन सा रंग मूल नहीं है? कौन सा रंग मूल नहीं है? पीला, नीला, लाल या फिर हरा या फिर हरा। तो करेक्ट आंसर बनेगा दोस्तों पीला, यानी कि येलो रंग जो कि आपका मूल रंग नहीं है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है कि तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था? तत्वों का वर्गीकरण सबसे पहले किसने किया था? न्यूटन ने, डोबरेन ने, दोनों या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। सिंपल सा आंसर दोस्तों क्या है? डोबरेन ने किया था, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों बढ़ते हैं हाँ, कि धूप के चश्मे में धूप के चश्मे की क्षमता कितनी होती है? चार डायोप्टर, दो डायोप्टर, एक डायोप्टर या फिर जीरो डायोप्टर की। तो सभी को पता होगा जीरो डायोप्टर की जो कि आपके धूप के चश्मे की क्षमता होती है। अगला क्वेश्चन दोस्तों है क्वेश्चन नंबर थर्टी की डीएनए की क्रियात्मक इकाई क्या है? डीएनए की क्रियात्मक इकाई क्या है? इस क्वेश्चन का दोस्तों आंसर आपका होमवर्क में देना है। ऑफलाइन कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा दोस्तों में, जो कि आपका शेयर कर दीजिएगा। आप लोग लाइक बहुत कम करते हैं, देखते तो कई लोग हैं लेकिन लाइक कम करते हैं दोस्तों, लाइक जरूर करिएगा। चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।